डिक्स ब्रेक पर छेद क्यूं होते हैं? तो पहिले के समय पर डिक्स ब्रेक पर कोई भी छेद नहीं हुआ करते थे और जब भी गारी रोकने के लिए ब्रेक का उप्योग किया जाता था तब यह प्लेट बहुत ही ज्यादा गरम हो जाती थी जिससे की कोई ब्यक्ती इसे हाथ लगाता था तो उसके हाथ तक जल जाते थे और कई बाद ज्यादा गरम होने की बज़ा से ब्रेक भी नहीं लगते थे इसके बाद पतले डिक्स ब्रेक बनाए गए पर ज्यादा समय तक ब्रेक का इस्तमाल करने से वैं पिघल कर गारी से अलग हो जाते थे इसके बाद इन ब्रेक पर छोटे छोटे छेद किये गए ताकि इन में से हवा आरपार हो सके और यह गरम भी ना हो और ब्रेक ज्यादा समय तक चले इससे पहले के आपको ये फैट पता था कमेंट सेक्शन में अपना फीडबेक जिरूद दिख जिएगा